क्या Quantum Mechanics को समझ पाना आसान है? क्या ये कोई क्लास नाइन्थ का बच्चा Quantum Mechanics को समझ सकता है? आपने सुना ही होगा कि ये Quantum Mechanics के जो एक्सपर्ट्स हैं उनका मानना है कि जो एक्सपर्ट्स हैं Quantum Mechanics के उन्हें भी Quantum Mechanics की समझ उतनी अच्छी नहीं है। तो एक क्या क्लास नाइन्थ या क्लास एट का जो बच्चा है क्या वो Quantum Mechanics को समझ सकता है? और आज हम इस वीडियो में यही एक्सप्लेन करने वाले हैं कि अगर नहीं तो क्यों नहीं, और अगर हाँ तो हम कैसे Quantum Mechanics को एक छोटे से बच्चे को हम समझा सकते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं इस पूरे जर्नी को। मैं हूं Saddam Leonardo Kap, और अगर आप तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि यहाँ पे होने वाली है बहुत सारी मस्ती और बहुत सारे अनकन्वेंशनल Physics की जर्नी। तो चलिए हम शुरू करते हैं अपने वीडियो की तरफ। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं अपनी जर्नी को सोलर सिस्टम से। सोलर सिस्टम क्या है? सोलर सिस्टम हमारे गैलेक्सी में एक छोटा सा जगह है, और आपको शायद पता नहीं होगा हमारा जो गैलेक्सी का स्ट्रक्चर है वो कुछ इस तरह से, जिसे हम कहते हैं स्पाइरल स्ट्रक्चर, ठीक है ना, कुछ इस तरह का स्ट्रक्चर है। और इसके एज में हमारा सोलर सिस्टम एग्जिस्ट करता है। ये बहुत दूर यहाँ सेंटर है, और सेंटर से जो हमारा सोलर सिस्टम है वो काफ़ी ज़्यादा मतलब trillion trillion year light years दूर है, ठीक है ना। मीन्स के लाइट को यहाँ से यहाँ तक ट्रेवल करने में कितना साल लग जाएगा? ट्रिलियन ईयर्स। ट्रिलियंस कहने का मतलब ten to the power twelve, और ट्रिलियन ट्रिलियन कहने का मतलब क्या हुआ? Ten to the power twenty four. इसका मतलब क्या होता है, एक के बाद आप चौबीस जीरो से बैठा दें, उतना साल लगेगा लाइट को सिर्फ यहाँ से सेंटर से यहाँ तक जाने में। तो ये बहुत ही ज़्यादा दूर हुआ। तो हम लोग, हम लोगों का जो सोलर सिस्टम है वो कहीं यहाँ बना हुआ है। और आपको पता है कि सोलर सिस्टम किस तरह का है। सोलर सिस्टम में जो मिड है वहाँ क्या है, सन है, और सन क्या है, काफ़ी ज़्यादा बड़ा है जितने भी प्लानेट्स हैं उनसे। और सबसे पहले क्या आते हैं, यहाँ मरकरी आती है, फिर क्या आता है, वीनस आता है, फिर हमारा अर्थ है, और फिर हमारा मार्स है, एंड सो ऑन। इस तरह से जो प्लानेट्स है वो नाइन्थ प्लानेट्स एग्जिस्ट करती हैं। और हम लोग क्या होते हैं, मार्स और जो अर्थ है वो क्या होता है, हैबिटेट जोन में आता है, जिसमें इनकी जो यहाँ पे टेम्परेचर है वो इतनी अच्छी है कि ये लाइफ को सपोर्ट कर सकती है, और वो सारी चीज़ें वो आपको यहाँ पर नहीं मिलेंगी। तो ये एक ऑर्डर है, और हम लोग इस पूरे के पूरे सोलर सिस्टम में एक ऐसे जोन में आते हैं जो लाइफ को सपोर्ट करने का सिस्टम है।
तो इसे हम कह सकते हैं कोई भी चीज़, जैसे आपने बायो में पढ़ा होगा न्यूक्लियस, तो ये क्या हो गया, एक न्यूक्लियस हो गया इस पूरे के पूरे सिस्टम का। मीन्स कि ये घर का मुखिया हो गया है ना, ये घर का क्या है, एक प्रिंसिपल हो गया, एक घर का मुखिया हो गया, डायरेक्टर हो गया। ये ये सन डिक्टेट करता है कि इन सब का जो मोशन है उसके अराउंड कैसा होगा, इन सब की जो गतिविधियां हैं वो कैसी होंगी, ये कैसे मूव करना चाहिए। और ये और इसी वजह से ये क्या करते हैं, पर्टिकुलर ऑर्बिट में घूमते हैं, पर्टिकुलर पाथ में घूमते हैं, जिसका नाम होता है ये ऑर्बिट। क्या होता है इसका नाम? एक ऑर्बिट होता है। मीन्स कि अर्थ की एक फिक्स्ड ऑर्बिट है कि वो इस तरह से घूमेगा। सन मरकरी की सपोज कि कोई फिक्स्ड ऑर्बिट है कि वो इस तरह से घूमेगा। उसी तरह से सारी की सारी जो चीज़ें हैं वो एक पर्टिकुलर पाथ पे घूमती रहती है, जिसका नाम होता है ऑर्बिट। और जैसे जैसे अर्थ अपने ऑर्बिट में घूमता है, डिफरेंट डिफरेंट रीजन्स में जाता है, उस तरह से जो इसमें बहुत सारी जियोग्राफिकल जियोग्राफिकल चेंजेस आती है। जैसे आपकी सीजन चेंज होती है ना, सीजन चेंज कब होती है? जब जब अर्थ क्या होती है, सूरज के पास चले आता है। तो जब सूरज के पास चले जाता है तो उस टाइम में अर्थ का टेम्परेचर काफ़ी ज़्यादा बढ़ने लगता है, और बढ़ने की वजह से यहाँ पे दिन बड़ा हो जाता है और रात छोटी होती है, और उसे हम कहते हैं हॉट, ठीक है ना, समर सीजन हम कहते हैं। और जब अर्थ काफ़ी दूर होता है, जिस तरह से अभी जब मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो अभी का जो मंथ है वो दिसंबर है, तो अर्थ सबसे ज़्यादा दूरी पे है सन से, जिसकी वजह से हम लोग यहाँ पे क्या एक्सपीरियंस करते हैं, विंटर एक्सपीरियंस करते हैं। और इस काल में जो दिन होता है वो क्या छोटा होता है और रातें क्या होती है, लंबी होती है। और इसका मोर और ज़्यादा रीजन है बिकॉज कि अर्थ क्या होती है, अपने एक्सिस पर वो झुकी हुई होती है, है ना, आपने पढ़ा भी होगा। अर्थ थोड़ी सी टिल्ट होती है अपने एक्सिस पर, तो वो टिल्टेशन कहाँ से नजर आता है? अगर आप किसी बॉल को लेते हैं और सिर्फ आप इस तरह से मोड़ घुमाते रहते हैं तो क्या होगा, आपको तो पता नहीं चलेगा ना कि वो टिल्ट है क्या नहीं है। लेकिन जैसे ही आप मान लीजिए इसे अपने पाम पर रखें, ठीक है ना, और अगर आपने अपने पाम को थोड़े बहुत टिल्ट किया तो ये क्या होगा, बॉल टिल्ट होता हुआ नजर आएगा आपको। उसी तरह से मान लीजिए ये अर्थ का एक ऑर्बिट है, तो ऑर्बिट में ये किस तरह से झुका हुआ है, तो अर्थ हमारा इस तरह से झुका हुआ है। और जैसे जैसे ट्रैवल करता है, कभी-कभी अर्थ ऐसा चले जाता है, कभी अर्थ इस तरह से होता है, कभी ऐसा होता है। तो ऐसे ही अर्थ में एक ऐसा रीजन है जहाँ पे सिक्स छः महीने क्या होती है, रात होती है, डे टाइम होता है, और सिक्स मंथ क्या होती है, नाइट टाइम होता है। कुछ ऐसा भी रीजन एग्जिस्ट करता है, ठीक है। तो ये तो हो गई हमारी सोलर सिस्टम की बात कि हमारा जो सोलर सिस्टम है, हमारी जो हेवनली बॉडीज है, हमारा जो अर्थ है जिस पर हम रहते हैं, जो हमें हैबिटेट इन्वायरमेंट देता है, जहां हमें हमें पास फूड है, हमारे पास ऑक्सीजन है, हम वहाँ पे ज़िंदा रह सकते हैं।
वो जोन को हमने कहा गया, हमने कहा है अर्थ। और वो जोन की एक एक खास बात यह कि उसमें टेम्परेचर अच्छी है, वहाँ पे सनलाइट एक अच्छ पर्टिकुलर टाइप की मिलती है और वो अच्छी होती है, ठीक है ना। हम डिफरेंट डिफरेंट जो रेज हैं, जो कॉस्मिक रेज हैं, जो बाहर जो स्पेस में रेज है, उनसे हम सेव किए हुए रहते हैं बाय डिफरेंट प्लैनेट्स। बट अगर हम बात करें हम बात करें कि हम बने किससे हैं, what are we made up of, हम किस चीज़ से बने हैं, ठीक है। तो एक बहुत ही इंटरेस्टिंग सा सवाल है, what are we made up of. तो बेसिकली हम लोग इस दुनिया में आए कैसे हैं? हम लोग इस दुनिया में आए हैं बिकॉज आवर पेरेंट्स. हमारे जो पेरेंट्स हैं, मेरे मॉम और डैड, वो क्या कर रहे हैं, वो एक सोर्स है हमें यहाँ पे लाने के लिए। उन्हीं की वजह से यहाँ पे क्या होती है, जो मेल और फीमेल हैं प्रोड्यूस करते हैं और एक नेक्स्ट जनरेशन को वो यहाँ लाते हैं। तो एक बड़ा सिंपल सा आंसर ये हो सकता है कि मेरे मॉम और डैड ने मेरे को क्या किया है, बनाया है और उन्हीं की वजह से आया है। तो बट एक क्वेश्चन ये होता है कि तो फिर आपके मॉम और डैड को किसने बनाया है? उनके मॉम और डैड, और फिर उनके मॉम और डैड और उनके मॉम और डैड। बट बेसिकली ये जो मॉम और डैड हैं उनकी एग्जिस्टेंस कहाँ से आई है, वो लोग कैसे एग्जिस्ट एग्जिस्ट करते हैं? क्या कोई ऐसा हुआ होगा कि कोई गॉड आया और एक मॉम और एक डैड दे दिया और उसके बाद ये सारी की सारी चीज़ें एक मैकेनिज्म बन गया? इस तरह से तो गॉड को क्या करना पड़ेगा, जितने भी चाहे एंट ले लो, चाहे एनिमल्स ले लो या फिर बर्ड्स ले लो, जितने भी डिफरेंट डिफरेंट स्पीसीज हैं उनको इस तरह से आके अर्थ पे छोड़ना चाहिए। या फिर गॉड तो ये भी चाह सकते थे कि चलो भाई कुछ चीज़ें अर्थ पे रहे, कुछ मार्स पे रह जाए, कुछ डिफरेंट डिफरेंट प्लैनेट्स पे रहे। ऐसा क्यों हुआ कि हर एक चीज़ आपको अर्थ पे ही मिलेगी? और अब तक जो साइंटिस्ट ने खोजा है उससे ये निकला है कि कहीं भी और दूसरी लाइफ एग्जिस्ट तो नहीं करती है। तो अल्टीमेटली सिर्फ ये कह देना कि गॉड रिस्पॉन्सिबल है हमारे यहाँ पे आने के लिए, तो ये कंप्लीट आंसर नहीं है। और ना ही साइंटिस्ट लोग इस तरह की चीज़ों पे बिलीव करते हैं कि ऐसे ही चीज़ें चलती है। तो क्या है? तो एक बहुत ही इंटरेस्टिंग थ्योरी आई है कि हम लोग जो जन्म लिए हैं वो इवोल्यूशन से जन्म लिए हैं। अब आप पूछ सकते हैं कि भाई ये इवोल्यूशन क्या है, ये किस तरह की बला है? ये इवोल्यूशन बड़ा ही बेहतरीन तरह का एक सिस्टमेटिक मैकेनिज्म है। अब आप बोलेंगे ये मैकेनिज्म क्या होता है, अभी मैं समझाता हूँ मैकेनिज्म का मतलब क्या होता है। ये मैकेनिज्म ये है कि जैसे कि आप एक छोटे बच्चे होते थे, छोटे बच्चे को देखते हो ना, जब वो बहुत छोटा होता है, बिल्कुल जीरो से सिक्स मंथ का होता है, तो क्या होता है, सिर्फ बेड पे सोया सोया हुआ रहता है। जब वो जीरो टू वन मंथ का होता है तो उसे बस तो कुछ फ़र्क ही नहीं पड़ता है, वो अपने ट्वेंटी फोर आवर्स में ट्वेंटी आवर्स तो वो स्लीपिंग मोड में रहता है, ठीक है। किसी तरह से वो अपने पैरों को हिलाता है, किसी तरह से अपने हाथ को हिलाता है, वो बहुत ही रेयर रेयर कंडीशन में होता है कि ये सारे की सारे जो प्रोसेस है वो कर सकता है। उसका बस एक ही काम है, वो क्या होता है, फीड करता रहता है, और दूसरा काम है स्लीपिंग, ठीक है।
तीसरा, वो अगर सुसु करना है तो सुसु कर दिया, ठीक है ना, पॉटी करना है तो वो पॉटी कर दिया। तो ये सारी चीज़ें तो होती रहती हैं, है कि नहीं। बट उसमें क्या होती है, हलचल बहुत कम होती है। लेकिन जैसे जैसे वो वन टू थ्री मंथ में एंटर करने लगता है तो उसकी जो फिजिकल एक्टिविटी है वो बढ़ने लगती है। मीन्स हाथ पैर चलाना शुरू करता है, उसका जो खाने का डोज है वो ज़्यादा इंक्रीज करता है। अब धीरे धीरे उसकी स्लीपिंग आवर भी कम हो गई है। अब वो चीज़ों को देखता है, उसके बाद वो क्या होती है, धीरे धीरे आपको देखता है और सीखता है। फिर आपको वो क्या होगी, उसकी आप देख रहे होगे उसकी मुस्कुराने की आदत आ गई होगी, स्माइलिंग प्रोसेस आना शुरू हो गया। फिर थोड़ा बहुत चीखना चिल्लाना बहुत ज़्यादा हो गया, क्राई, वो डिमांड करता है कि मेरे पास कोई रहे, है ना। धीरे धीरे वो अपने सराउंडिंग्स को समझना स्टार्ट कर दिया है। जैसे ही थ्री टू सिक्स मंथ का हो जाता है तो उसमें फिजिकल एक्टिविटीज़ और ज़्यादा बढ़ने लगती है। वो अपने उस पर कोई थोड़ी उसमें ताकत आ जाती है। पहली बात ये तो वो स्ट्रांग होता है, धीरे धीरे स्ट्रांग होने लगती है, फीडिंग कैपेसिटी बढ़ जाती है। उसके बाद धीरे धीरे वो अपने आप को टर्न करना शुरू कर देता है, ठीक है ना। तो टर्न करना शुरू करता है, ये करना शुरू करता है। उसके बाद डिमांड करता है कि उसके पास वो सराउंडिंग की डिमांड करता है कि उसे कोई अकेला ना छोड़े, है ना। धीरे धीरे उसे लोग ये करते हैं कि चलो भाई थोड़ा बहुत वो खड़ा हो जाना सीख जाए या थोड़ा बहुत क्या हो जाए बैठ जाना सीख जाए। और ऐसे करते करते क्या होती है, उसमें उसकी ब्रेन की डेवलपमेंट होती है, उसकी पूरी बॉडी की डेवलपमेंट हुई, है ना। ब्रेन में क्या होती है, ब्रेन में एक चीज़ का नाम होता है, एक जानवर का नाम आपके अंदर रहता है, उसे हम कहते हैं न्यूरॉन्स। बेसिकली जानवर नहीं होता, ये एक इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स होता है। जब ये छोटा बच्चा होता है तो उसमें एक या दो न्यूरॉन्स ही एक्टिवेट होते हैं। जब ये वन टू थ्री मंथ का होता है तो धीरे धीरे दस पंद्रह न्यूरॉन्स क्या होते हैं, एक्टिवेट होना शुरू होते हैं। जैसे जैसे वो न्यूरॉन्स एक्टिवेट होंगे, वो बच्चा धीरे धीरे सीखता है कि हमारे पास मेरे बॉडी में क्या क्या है और वो पार्ट्स किस तरह से वर्क कर सकते हैं। और जब बच्चा वो एक वन ईयर का हो जाता है तो धीरे धीरे वो क्या करता है, चलना, वॉक करना सीखता है। और वो वॉक एक बार में नहीं सीखता है, वो वॉक बहुत ही प्रोसेस में करता है। कुछ बच्चे बहुत डरपोक होते हैं, मीन्स डरपोक कहने का मतलब ये नहीं कि सारे के सारे बच्चे डरपोक तो होते हैं, उन्हें डर लगता है, they are they are fear कि कहीं गिर जाए, किसी को ऊंचाई से डर लगता है, किसी को अकेलेपन से डर लगता है। तो वो देखेंगे डर क्या एक सर्वाइविंग वे है, आपके ब्रेन को वो डर दिखाता है बिकॉज कि कोई छोड़ के ना भाग जाए, क्या पता मेरी मम मेरी मॉम डैड क्या होता है छोड़ के ना भाग जाए। अगर वो सो के रहा और उठ के देखा गया मेरे पास कोई नहीं है, वो धीरे धीरे क्राई करना शुरू हो गया, बेचारा बोल तो सकता नहीं है। आफ्टर वन ईयर उसकी स्पीच डेवलपमेंट होना शुरू होती है। स्पीच डेवलपमेंट हो गया, धीरे धीरे वो वॉक करना शुरू हो गया। उसके बाद वो आपको जो भी लैंग्वेज सीखता है वो आपके सराउंडिंग से सीखता है। सराउंडिंग्स में क्या आप भाषा बोलते हो उसको कॉपी करना सीखता है। तो कहने का मतलब जब बच्चा कोई पैदा होता है तो उसका जो ब्रेन होता है वो खाली डब्बा होता है, उसके अंदर कुछ नहीं होता, वो एम्प्टी प्रोसेस है। उसके अंदर बस एक ही प्रोसेस होता है कि मुझे खाना है। और धीरे धीरे वो अपने सराउंडिंग से सारे की सारी चीज़ें वो क्या होता है एडप्ट करना लगता है और धीरे धीरे वो हर चीज़ डेवलप करना होता है। और इसी डेवलपमेंट को हम कहते हैं इवोल्यूशन।
तो अब ये डेवलपमेंट जो हमने देखा, वो डेवलपमेंट हमने किसमें देखा? वो हमने डेवलपमेंट एक छोटे से इन्फेंट में देखा, एक किड में देखा, कैसे वो छोटा होता है, फिर छोटा से बड़ा होता है और फिर बड़ा से आपके तरह होगा या आपसे फिर वो बुढ़ा हो जाएगा, फिर एक टाइम के बाद वो मर जाएगा। तो इसे हम पूरा कहते हैं डेवलपमेंट या इसे हम कहते हैं इवोल्यूशन ऑफ एन इन्फेंट, किस तरह से वो इवॉल्व होता है। बट क्या ये प्रोसेस हमारे साथ भी हुआ होगा? यस, आपने पढ़ा है कि जो लिविंग है, लिविंग का जो एक बेसिक यूनिट होता है उसे हम कहते हैं सेल। तो हम लोग कहीं ना कहीं एक सेल से बने हुए हैं। और सेल क्या होती है? सेल की एक बहुत ही अमेजिंग चीज़ें हैं। तो हर एक जो एनिमल्स या फिर आप कोई भी चीज़ दुनिया में देखते हो, वो सब की जो बेसिक स्ट्रक्चर है वो कहाँ से आती है? वो सेल से आती है। और हर एक स्पेसीज का जो सेल होता है वो क्या होती है? डिफरेंट स्ट्रक्चर का होता है, जिसकी वजह से वो डिवाइड होता है। तो उसी तरह से सेल क्या होता है, वो इवॉल्व होता है धीरे धीरे। तो वो एक डिफरेंट एनिमल्स बना, वो डिफरेंट एनिमल्स अपने सराउंडिंग में गया और वो वो इवॉल्व हुआ। जैसे कि मान लेते हैं इवोल्यूशन का एक बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल ये भी है कि मान लीजिए आप बहुत टैलेंटेड हैं, ठीक है ना, मान लेते हैं आपने आईआईटी क्रैक कर लिया और आपने आईआईटी क्रैक कर लिया ट्वेंटी ईयर्स में, बट आपने अपने थ्रू आउट द लाइफ में क्या हुआ, एक एबिलिटी पैदा कर लिया कि किस तरह से हम प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। आईआईटी आपको वो देता है। आप कैसे स्मार्ट बन गए तो आपके अंदर एक स्मार्टनेस की एबिलिटी आई। तो आप जब धीरे धीरे, जब आप आफ्टर टेन ईयर्स, जब थर्टी ईयर्स में आप मैरिड करते हो, आपने मैरिज किया और उसके बाद आपको बेबी हुआ, तो आप ये देखोगे कि उसके अंदर आपकी बहुत सारी क्वालिटी ऑलरेडी प्रेजेंट है, ठीक है ना। जो चीज़ आईआईटी निकालने में ट्वेंटी ईयर्स लगा, क्या पता उसे सिर्फ निकालने में ट्वेल्व ईयर्स ही लगे। अब वो जब ट्वेल्व ईयर्स तक का था तभी वो आईआईटी के क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकता था। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि इसने आपसे बहुत सारी इंफॉर्मेशन यहाँ पे चला गया और इसे कहते हैं हम इवोल्यूशन ऑफ जनरेशन्स, क्योंकि जो जनरेशन पुरानी थी उससे जो ये नई जनरेशन है वो काफ़ी ज़्यादा स्मार्ट है और आपने अगर थोड़ा भी उसे गाइड किया होगा तो वो और ज़्यादा स्मार्ट बन जाएगा। उसी तरह से जब थर्टी ईयर्स बाद वो मैरिज करेगा और उसके जब बच्चे होंगे तो वो उससे कहीं जो गुना ज़्यादा स्मार्ट होगा, बशर्ते कि आप उसमें अच्छा पैदा पैदाइश डालो। तो यहाँ पे कुछ इन्फॉर्मेशन उसके अंदर ऑलरेडी आ चुकी है कि वो अच्छी प्रॉब्लम सॉल्विंग, अच्छा प्रॉब्लम सॉल्वर है। बट द थिंग इज उसे गाइड करना पड़ेगा, क्योंकि कोई तो पता नहीं होता ना। जैसे अल्बर्ट आइंस्टाइन को ये पता नहीं था कि वो इतना बड़ा जीनियस है एट द एज ऑफ टेन। धीरे धीरे उसने ये एबिलिटी गेन की। तो हमारे पास कोई चीज़ का इन्फॉर्मेशन है बट उसे एक्टिवेट होने में टाइम तो लगता है। तो ये एक्टिवेशन की एक प्रोसेस होती है, जब तक वो प्रोसेस ना हो जाए तब तक वो कोई काम का होता नहीं, वो इन्फॉर्मेशन काम का नहीं होता।
तो वो इन्फॉर्मेशन, वो एबिलिटी आ गई है। तो जब आप उसको उसी डायरेक्शन में गाइड करेंगे तो धीरे धीरे वो इवॉल्व होगा और वो आपको एक नया स्ट्रक्चर ला के देगा। तो ये कंप्लीट हुआ इवोल्यूशन का। इसी तरह से ह्यूमन जो है वो इवॉल्व हुए तो ह्यूमन से लोग कहते हैं ना, ह्यूमन की पहले क्या होती है, बंदर वाली स्पेसीज थी, धीरे धीरे वो अपनी इंटेलिजेंस को बढ़ाते गए बढ़ाते गए, वो सराउंडिंग्स को अडेप्ट करते गए और अभी हम क्या हो गए, मॉडर्न ह्यूमन बीइंग है। और आज से हमारे जो दो या तीन जनरेशन के बाद जो ह्यूमन बींग्स आएंगे वो हमसे भी कहीं गुना ज़्यादा मॉडर्न होंगे। तो इसे हम कहते हैं इवोल्यूशन का प्रोसेस। तो सबसे बड़ा क्वेश्चन ये होता है कि हम लोग सब कोई यहाँ जो आए हैं वो सेल की वजह से आए हैं, जो सेल है, पर ये जो सेल है उससे छोटा क्या है, वो कहाँ से बना होगा। तो 1800 के आसपास लोगों ने ये सोचा, जो साइंटिस्ट थे वो ये सोचा कि भाई ऐसा हो सकता है कि जितनी भी लिविंग बींग्स हैं उसका तो आधार क्या है, सेल है, लेकिन सेल से भी कुछ ना कुछ छोटा हुआ होगा, सेल भी कहीं से ना कहीं से तो आया होगा। तो जितने भी चीज़ दुनिया में एग्जिस्ट करती हैं, दुनिया में जितनी भी सारी चीज़ें एग्जिस्ट करती हैं वो कहीं ना कहीं बहुत ही ज़्यादा छोटी चीज़ों से आया होगा, बहुत ही ज़्यादा छोटी चीज़ों से। क्योंकि ये जो आइडिया आया वो आइडिया कहाँ से आया, बच्चों से आया। बच्चों को जब वो लोगों ने समझ लिया तो उसके बाद पता चला कि कुछ सेल होती है। जब लोगों ने सेल को समझ लिया तब लोगों के पास सामने एक क्वेश्चन है कि भाई ये सेल कहाँ से आया होगा, है ना। तो सेल की भी कोई एग्जिस्टेंस हुई होगी। तो लोगों ने, तो डार्विन एक साइंटिस्ट थे, उन्होंने ये सोचा कि भाई एक एटम हो सकता है जो यूनिवर्स में जिससे हर एक चीज़ बना होगा। मीन्स कि अगर दो एटम पास में आएंगे तो मे बी वो प्लास्टिक बना दिया, दो से तीन एटम आएंगे, चार एटम आएंगे, ग्रुप्स ऑफ एटम्स मिलेंगे तो वो डिफरेंट डिफरेंट चीज़ बना देंगे। तो कहने का मतलब ये है कि गॉड को ऐसा काम नहीं करना पड़ रहा होगा कि भाई वो आएगा और पहले बोलेगा कि भाई तू एंट जा, फिर डायनासोर जा, है ना, फिर फिर उसके बाद ये डायनासोर आ गया तो फिर बोलेगा कि भाई तू ह्यूमन का ये स्पेसीज जा, फिर ऐसा जा, फिर वैसा जा, और उसके बाद ये काम करना तो बिल्कुल ही बिल्कुल टेरिबल है। तो उन्होंने ये सोचा कि अगर तो गॉड ने कुछ ऐसा मैजिक ट्रिक अपने पास रखा होगा, है ना, मैजिक ट्रिक के एक से ही सारा का सारा काम हो जाए। और इसीलिए उन्होंने क्या हुआ, एटम्स को इन्वेंट किया होगा, क्योंकि एटम्स के अंदर कुछ ऐसी क्वालिटीज़ दे दी होंगी कि अगर एटम्स, दो एटम्स मिलके ऐसा बनाए तो ऐसा होगा, कुछ एटम्स डिफरेंट डिफरेंट तरीके से अगर आएंगे तो ऐसा होगा, अगर एटम्स इस हैबिटेट जोन में रहेंगे तो ह्यूमन बनाएंगे, अगर वो इस हैबिटेट जोन में नहीं होंगे तो इस तरह की चीज़ें नहीं होंगी। और इसी वजह से हम देखते हैं कि अर्थ के अलावा कोई और हैबिटेट जोन नहीं है, ऐसा भी हो सकता है। तो ये सारी चीज़ें हैं, क्योंकि अगर ऐसा नहीं होता तो हम क्या करते, नॉन लिविंग ऑब्जेक्ट। तो उन्होंने ये भी कहा कि नॉन लिविंग ऑब्जेक्ट या फिर लिविंग ऑब्जेक्ट है वो सब कुछ कहाँ से बना है, वो सब कुछ एटम से बना है। तो एटम्स के अंदर अगर दो एटम्स या तीन एटम्स या दो से ज़्यादा एटम्स जब आएंगे एक साथ और उनके पास कुछ ऐसी चीज़ें हुई अगर उनके पास कुछ ऐसी चीज़ें आई कि दो से ज़्यादा एटम्स आए और उसके बाद आपस में वो कुछ इंटरलिंक्ड हो और उसके बाद वहाँ पे कुछ टेम्परेचर अच्छा रहे, प्रेशर अच्छा रहे, ठीक है ना, तो क्या होगा, वो ह्यूमन सेल बनाएगा, कुछ ऐसा सेल बनाएगा जो लिविंग हो। बट अगर उस तरह का जोन नहीं मिलेगा तो वो क्या होगा, नॉन लिविंग स्ट्रक्चर बन जाए। जिस तरह से नॉन लिविंग क्या है, अर्थ है। अर्थ वगैरह कहाँ से आई है, वो कहीं ना कहीं किसी चीज़ से तो बनी है ना, तो उसे भी बनाने के लिए कोई एटम आया होगा, है ना, एटम पास में आया होगा, बट उसे इन्वायरमेंट ऐसा नहीं मिला जिसकी वजह से उसे वो क्या हो गया, एक नॉन लिविंग क्रिएशन में बदल गया, नॉन लिविंग स्टफ ऑब्जेक्ट में बदल गया। तो इस तरह से उन्होंने कहा कि ना भाई, एटम ही सबसे ज़्यादा हो सकता है। बट कुछ और साइंटिस्ट आया और उन्होंने ये देखा कि चला अच्छा, तो इसका मतलब कि गैस हुआ चाहे लिक्विड हुआ या फिर सॉलिड जो हम देखते हैं, तो लोगों को मैटर के बारे में ऑलरेडी पता था, तो ये सारी की सारी ओरिजिन्स कहाँ से होंगी, एटम से होंगी। तो लोगों ने फिर से, फिर से एक्सपेरिमेंट किया और उन्होंने ये देखा कि अगर ये सब एटम से बना है तो क्या होगा अगर हम किसी चैम्बर में गैस को भर दें और गैस को भरने के बाद यहाँ पे कुछ एक बैटरी से इसको करंट देंगे तो क्या होगा। तो लोगों ने पाया कि जब हम करंट को किसी गैस से पास कराते हैं तो वो कुछ एक आर्बिट्री चीज़ शो करता है, कुछ ऐसी चीज़ शो करता है जिससे ये प्रेडिक्ट हुआ कि ना भाई अगर ये एटम से बना है तो इसे तो उस तरह की बिहेवियर दिखानी नहीं चाहिए जिस तरह की ये बिहेवियर शो करता है। लोगों को पहले से पता था कि जो नेगेटिव नेगेटिव है वो रिपेल करती है, नेगेटिव पॉजिटिव है वो अट्रैक्ट करती है। तो उन्हें, उन्होंने एक ऐसा प्लेट लिया जो जिसमें पॉजिटिव चीज़ें थी, जो पॉजिटिव चार्ज था, बट जैसे ही इन स-, जैसे ही उन्होंने ये सेटअप लिया तो कुछ दिखा क्या गया, कुछ गैस से निकल के उस पॉजिटिव प्लेट की तरफ आ रही है। और उन्होंने ये बताया कि नहीं भाई अगर ये पॉजिटिव प्लेट की तरफ आ रही है ऑब्वियसली इसमें कुछ नेगेटिव तो होने वाली है। और वहाँ, और वहाँ से ये बात आई कि नहीं भाई जो आप एटम की बात कर रहे हैं वो एटम क्या है, atom is also made up of something. वाह, तो जो उस वक्त कहा था कि एटम ही सबसे सब कुछ होगा, बाद में लोग आए और उन्होंने कहा कि एटम भी किसी चीज़ से बना है। फिर और भी लोगों ने रिसर्च किया और ये देखा गया कि नहीं, इलेक्ट्रॉन के अलावा और भी बहुत सारे स्पीसीज एग्जिस्ट करती है जिनका नाम है प्रोटॉन्स और फिर दूसरे को कहा गया न्यूट्रॉन्स। धीरे धीरे और भी चीज़ों का पता चला कि ये जो एटम होता है वो एटम भी हम क्या कर सकते हैं, एक सोलर सिस्टम की तरह ले सकते हैं जिसका एक राउंड सा फिगर होगा और उसके, उसमें क्या होती है, चारों तरफ क्या होती है, इलेक्ट्रॉन्स इस तरह से मूव करती रहती है, इस तरह प्लानेट है, और उसके सेंटर में क्या होता है, प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन्स रहते हैं। वो एक सेल बना के रहते हैं। प्रोटॉन्स एंड न्यूट्रॉन्स का क्या होता है, एक सेल होता है जो भी एक राउंड टाइप का होता है। और उसमें पाया गया कि प्रोटॉन्स के पास प्लस चार्ज होती है, न्यूट्रॉन्स के पास जीरो चार्ज होती है। और ये देखा गया, एक बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज रिजल्ट आई सामने कि ये क्या होता है, सिर्फ वहीं होती है और इस सेल को कहा गया न्यूक्लियस। जैसे हम हमने देखा अभी सोलर सिस्टम में जो सन है वो सन किसके तरह काम करती है, न्यूक्लियस की तरह काम करती है। उसके चारों तरफ जितने भी प्लैनेट्स हैं वो मूव करती है। तो एटम्स को लोगों ने समझा कि ये भी जो है वो हमारे सोलर सिस्टम की तरह बिहेव करती है। एक जो, एक जो सोलर सिस्टम हम बाहर की तरफ देखते हैं और एक जो सोलर सिस्टम है जिसकी वजह से वो सारी की सारी चीज़ें आई है, ये उस टाइप की डिफेंस, उस टाइप का चीज़ एग्जिस्ट करती है। मीन्स के एक ज्योमेट्री तो दिखाती है ना, सोलर सिस्टम क्या दिखाती है आपको, ज्योमेट्री दिखाती है। ज्योमेट्री किसकी दिखाती है, वो इस टाइप के शेप की ज्योमेट्री दिखाती है। डिफरेंट डिफरेंट ऑर्बिट्स में डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें मूव करती रहती है और बीच में कोई न्यूक्लियस है, उसी तरह की ज्योमेट्री क्या होती है, इसे क्या कहते हैं, सब एटॉमिक स्केल, यानी कि एटॉमिक स्केल पे एग्जिस्ट करती है। तो अब अगर मैं स्केल की बात कर रहा हूँ, थोड़ी टर्मिनोलॉजी मैंने देके आ गई, तो दो तरह की स्केल एग्जिस्ट करती हैं, है ना। एक होती है लार्ज स्केल, ठीक है ना। लार्ज स्केल कहने का मतलब कि प्लानिटरी स्केल, ठीक है ना। इसे हम कहते हैं डिवाइड कर सकते हैं प्लानिटरी स्केल पे। प्लानिटरी स्केल मतलब सोलर सिस्टम की जब हम बात करते हैं वो हो गई प्लानिटरी स्केल। लार्ज स्केल की हम जब बात करेंगे, हम किसकी बात करेंगे, गैलेक्सीज की बात करेंगे। देखो यहाँ पे ये गैलेक्सीज है, दूसरी गैलेक्सीज है, तीसरी गैलेक्सीज है। उसी तरह से हम बात करते हैं एटॉमिक स्केल की। एटॉमिक स्केल की बात करने पर हम सिर्फ एटॉम की बात करते हैं और फिर हम बात करेंगे सब एटॉमिक की। सब एटॉमिक की जब हम बात करेंगे, एटम्स के अंदर जो न्यूक्लियस है उसकी हम बात करते हैं। तो अगर मैं बात करूं कि प्लानिटरी सिस्टम की, तो हमारा जो प्लैनेट्स, जैसे कि हमारी जो अर्थ की जो रेडियस है वो तकरीबन ten to the power twelve meet twelve kilometres के आसपास है, ठीक है ना। आप विकीपीडिया सर्च करोगे आपको मिल जाएगी। Ten to the power twelve kilometre, एक ट्रिलियन किलोमीटर्स के आसपास का क्या है आपके पास सन का जो है रेडियस है, है ना। तो आप बताएँ कि आपकी जो सोलर सिस्टम है वो कितनी बड़ी होगी। और इवन if आप अगर इमेजिन करोगे गैलेक्सी कितनी बड़ी होगी, गैलेक्सी तो मुझे लग रहा है कि ten to the power hundred kilometre के आसपास होगा, है ना, हमारी गैलेक्सी। और इसी तरह से billion billion trillion trillion galaxies हैं, हम गिन भी नहीं सकते हैं उसको कितनी सारी गैलेक्सीज हैं, है ना। तो दुनिया में ये सब भरपार है, भरपूर है। उसी तरह से जब एटॉमिक स्केल की बात करें तो आप एक के बाद आप एक को डिवाइड कर दें किससे, टेन टू the power ten से डिवाइड कर दें, मीन्स के एक के बाद आप दस जीरो लगा दें, यानी कि अगर आपके पास कोई एक चीज़ रखी हुई है, एक चौक रखा हुआ है, उसको आप बिल्कुल एक का दसवां, दसवां हिस्सा कहेंगे, ट्रिलियन हिस्सा कर दें, ठीक है ना। एक के बाद टेन टू दी, एक के बाद आपको दस जीरो लगा दें, इतना ज़्यादा हिस्सा होगा, वो एटॉमिक स्केल देगा। उसके बाद एक का आप दस के बाद पंद्रहवां हिस्सा कर दें, एक के बाद आप पंद्रह जीरो लगा दें, उतना ज़्यादा हिस्सा में आप जब चले जाएंगे तो आपको मिलेगा न्यूक्लियस।
तो एटम का जो रेडियस होता है वो क्या होता है, ten to the power minus ten metres के आसपास होता है। और अगर हम न्यूक्लियस की बात करें तो इसका जो रेडियस होता है वो ten to the power minus fifteen metres के, के आसपास का होता है। कहने का मतलब ये एक लाख और छोटा है, किससे? एटम से छोटा है। तो अब आप देख सकते हैं कि किस तरह का चीज़ें हमको देखने को मिलती है। तो एक तरफ अगर हम लार्ज स्केल स्ट्रक्चर की बात करें तो वो ten to the power hundred kilometres है। प्लानिटरी स्केल की अगर हम बात करें ten to the power twelve metre kilometre के आसपास है। क्या आपको पता है कि हमारा जो अर्थ है वो कितना बड़ा है? हमारा अर्थ है ten to the power six metre के आसपास का बड़ा है, ठीक है। तो इतना बड़ा हमारा क्या है, इतना बड़ा हमारा अर्थ है। उससे कहीं गुना ज़्यादा बड़ा हमारा क्या है, सन है। और उससे कहीं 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 गुना ज़्यादा बड़ा हमारा क्या है, गैलेक्सी है। और इस तरह की गैलेक्सी बहुत सारी है। उसी तरह से कहीं गुना ज़्यादा छोटा एटॉमिक स्केल है, उससे कहीं गुना ज़्यादा सब एटॉमिक है। आपको पता है हमारी जो हेयर है, अगर आप आपने एक बाल को तोड़ लिया, ठीक है ना, ये है, इसकी जो थिकनेस होती है ना वो क्या होती है, एक बटे एक के बाद छः जीरो लगा दें, मीन्स कि एक का तीन चार पाँच छः, एक का एक के बाद छः जीरो लगाने के बाद ये जो आपको हिस्सा मिलेगा, यानी कि दस लाख वहाँ हिस्सा मिलेगा, वो होती है आपकी थिकनेस होती है बाल की। उसके बाद और चार जीरो लगा दें आप, वो बन जाएगा एटम। और उसके और पांच जीरो लगा दें, मीन्स और एक लाख वहां हिस्सा कर दें, वो आपको मिलेगा क्या, न्यूक्लियस। तो इतना ज्यादा छोटा है। अब न्यूटन ने हमें यह बताया कि न्यूटन और उससे पहले जितने भी लोग थे ये बताया कि हमारा जो प्लैनेट्स हैं वो किस तरह से मूव करता है, उनकी प्रतिक्रियाएं क्या होती है, वो कैसे चीज़ों के साथ कैसे मूव करती है, किस तरह से दिन होती, किस तरह से रात होती है। और उन्होंने कुछ लॉज भी दिए, जिस तरह से आप लोग कहते हैं न्यूटन का ग्रेविटेशनल लॉ, एफ दो मासेस का आपने क्या करना है, मल्टीप्लाई करना है विद सम ग्रेविटेशनल कांस्टेंट, जिसे हम कहते हैं यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट, और उन दोनों के बीच का जो रेडियस होता है उससे उसके स्क्वायर से आपको डिवाइड कर देना है, तो आपको पता चलेगा कि दो ऑब्जेक्ट के बीच का जो फोर्स है वो कैसे और कितना लगता है। और इसी वजह से सन क्या करती है, डिफरेंट डिफरेंट प्लैनेट्स पे अपना फोर्स लगाती है, अपना दबदबा जमाती है, ताकि वो कोई भी चीज़ निकल ना जाए। जैसे कि आप, जैसे कि हम लोग इंडिया में रहते हैं तो इंडिया के टेरिटरी से बाहर निकलना आसान है क्या? नहीं। हम लोग कहाँ पे, हम लोग कहाँ से बंधे हुए हैं? हम लोग गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से बंधे हुए हैं। तो क्या गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने हमें किसी स्ट्रिंग से या किसी धागे से पकड़ के रखा है? नहीं, उसने हमें कुछ लॉस लेके पकड़ा रखा है। और ये जितने जहां से भी आपको निकलना है वहां पे कुछ ना कुछ पुलिस वगैरह बैठा रखा है कि भाई देखो कोई भी अगर निकलने देना तो निकलने देना नहीं है, और कोई भी अगर बाहर से आएगा तो उसे जाने देना नहीं है, ठीक है। वैसे आपको जाना है जा सकते हैं, लेकिन क्या होगा, जैसी इंडिया की टेरिटरी खत्म होगी वैसे किसी और की टेरिटरी शुरू हो जाएगी, तो वो बंदा आपको बोलेगा अरे क्यों आ रहा है भाई। तो आप जिसके लिए अंदर हो दूसरे के लिए तो आप बाहर हो ना।
तो इसी तरह से एक बाउंड्रीज बनी हुई है और चारों तरफ क्या होती है, तैनात होती रहती है। उसी तरह से सन क्या करता है, सन तो बोलता है कि भाई ठीक है मेरे पास इतना पुलिस फोर्स कैसे आएगा, तो मैंने एक क्या कर दिया, फोर्स इन्वेंट कर दिया है। तो अलग अलग कैपेसिटी के जो प्लैनेट्स है उस पर क्या होगी, हमारी जो फोर्स होगी वो डिफरेंट डिफरेंट काम करेंगी। मरकरी पे अलग तरह से काम करेगा, मार्स पे अलग तरह से काम करेगा, जुपिटर पे अलग तरह से काम करेगा। और वो काम कैसे करता है, न्यूटन ने फिगर आउट किया कि वो जो काम करता है वो काम इस तरह से करता है, जी एम एम बटे आर स्क्वायर की तरह से काम करता है। ठीक है, तो ये बात क्लियर है। तो बात यह कि अब न्यू अब जब लोगों को न्यूटन के बारे में पता था कि भाई अगर प्लैनेट्स में चीज़ें ऐसी काम करती है तो ऑब्वियसली प्लैनेट्स को हम अगर एटम के स्केल पे लेके जाएं तो वो भी तो सेम ही चीज़ बताएगा, बताना चाहिए। तो बट हम बट उसके अलावा एक बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ हुई। तो लोगों को पहले मास के बारे में पता था, बट धीरे धीरे लोगों को कुछ टाइम के बाद 1800 के बाद या 1500 में तो मास के बारे में पता था, लोग धीरे धीरे स्टडी करने लगे और 1800 तक ये पता चल गया लोगों को कि अगर किसी ऑब्जेक्ट में चार्ज है, किसी मास में अगर चार्ज है, मीन्स एक प्लस चार्ज या माइनस चार्ज, तो इन दोनों के बीच जो फोर्स होती है वो भी सिमिलर तरह से रिएक्ट करेगी, बट थोड़ा सा डिफरेंट होगा। वो डिफरेंट क्या होगा, one by four pi epsilon naught एक कांस्टेंट होता है, दो चार्जेस Q1 Q2 हम ले लेंगे, उनका मल्टीप्लाई कर देंगे और उनके डिस्टेंस से हम क्या करेंगे, भाग कर देंगे, डिवाइड कर देंगे। तो ये हमें बता देगा ये चार्जेस के बीच क्या है, कैसी फोर्स लग रही है। एक तरफ हमने देखा दो मास के बीच F is equal to G M M over R square, दो मासों का प्रोडक्ट ले लें और आर स्क्वायर कर दें, तो ये जो फोर्स निकल के आ रहा है वो क्या है, एक अट्रैक्टिव फोर्स निकल के आ रहा है कि मतलब कि ये हमेशा एक दूसरे को अट्रैक्ट करेगा। ये बोलेगा मेरे तरफ आ, ये बोलेगा भाई मेरे तरफ आ, मैंने इसके बोलेगा तू मेरी गर्लफ्रेंड है, वो बोलेगा नहीं भाई तू मेरी बॉयफ्रेंड है, है ना। तो ये इस हिसाब से क्या होगी, हमेशा क्योंकि अट्रैक्शन होगी। बट ये बोलेगा तू मेरी तरफ आ जा, ये बोलेगा तू मेरी तरफ आ जा, इसी वजह से एक इक्विलिब्रियम एग्जिस्ट करती है इन सब के बीच, एक स्टेबिलिटी एग्जिस्ट करती है और इसी वजह से ये इसके अंदर घुस नहीं जाता है, ठीक है ना। चाहता तो वो हमेशा है कि ये पुल कर दे, बिकॉज ये भी चाहता है कि ये हमें हम इसको पुल कर दें, और इसी पुलिंग और पुशिंग के चक्कर में एक, एक इक्विलिब्रियम क्या होता है, फॉर्म हो जाता है। उसी तरह से यहाँ पे प्लस क्यू और माइनस क्यू के बीच क्या हो गई, एक फोर्स स्टेब्लिश्ड होगी, F is equal to one by four pi epsilon naught Q one Q two by R square. अब दो चीज सेम नजर तो आ रही है, हमने चार्ज के बारे में जान लिया, हमने फोर्स के बारे में जान लिया, हमने एटम के बारे में ये फिगर आउट कर लिया कि एटम के अंदर भी एक न्यूक्लियस तो होता है भाई, और न्यूक्लियस के चारों ओर इलेक्ट्रॉन्स क्या करते हैं, घूमते रहते हैं जस्ट लाइक प्लैनेट्स। तो क्या इसमें भी चीज़ें सेम होंगी?
क्या इसमें अभी हम लोग कह सकते हैं कि मान लीजिए यहाँ क्यू प्लस है और मान लेते हैं यहाँ आर है, इन दोनों के बीच, क्योंकि मैंने बताया कि प्रोटॉन कहाँ होती है, न्यूक्लियस में होती है। तो लोगों ने सबसे पहले उठाया हाइड्रोजन एटम को, और हाइड्रोजन एटम को जब लोगों ने उठाया और ये कैलकुलेट किया कि भाई इसके बीच की फोर्स कितनी होगी, तो लोगों को पता चला कि इसके बीच की फोर्स तो हम ऐसे ही कैलकुलेट कर सकते हैं, क्यू प्रोटॉन का क्यू इलेक्ट्रॉन का ओवर आर स्क्वायर, और फोर्स निकल गया। वहाँ से उन लोगों ने बोला कि भाई इसकी तो एनर्जी भी तो कुछ होगी, और उन्होंने एनर्जी का भी कुछ फॉर्मूला निकाल लिया। अब हाइड्रोजन एटम जो होता है उसके अंदर सिर्फ एक चार्ज होता है, प्लस चार्ज, और बाहर एक इलेक्ट्रॉन होता है, इसे कहते हैं हम वन इलेक्ट्रॉन सिस्टम, ठीक है ना, वन इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन सिस्टम भी कहते हैं। तो अब बात यह है कि एक थ्योरी से हमें पता चल गया कि हम अगर इस तरह से प्रेडिक्ट करें तो हम जान सकते हैं कि क्या होगा। But the thing is that चीज़ें वहाँ रुकती नहीं है। अब लोग बोलते हैं कि चलो ठीक है भाई, ठीक है, अगर तुम कर सकते हो तो ज़रूरी ये है ना कि हम पहले वेरीफाई कर लें कि क्या ये वेरीफाई हो सकता है, क्या तुम जो बोल रहे जो एनर्जी दे रहे हो क्या वो वेरीफाई है। तो लोगों ने क्या काम किया, लोगों ने काम किया कि यहाँ जो इलेक्ट्रॉन है उसको दूसरे जो चीज़ से है, दूसरे जो लेजर टाइप समझ लो, लेजर से है, उससे क्या कर दिया, इसको हिट करना शुरू किया, उसको मारना शुरू किया। अब हाथ से तो पकड़ नहीं सकते हैं ना, तो हमें ये तो बहुत छोटी हो गई, तो उसी तरह से हमें कुछ छोटी चीज़ें चाहिए उसको हिट करने के लिए। तो मान लीजिए लोगों ने कुछ एक एक्सपेरिमेंट सेटअप किया, यहाँ पे हाइड्रोजन एटम को रख दिया और वहाँ से एक लेजर छोड़ना शुरू किया और ये देखा कि हम इस इलेक्ट्रॉन को कब यहाँ से हटा सकते हैं। कहने का मतलब ये जैसे कि आप यहाँ पे हैं और ये आपका हाथ है, तो आपका हाथ तो आपके बॉडी से जुड़ा हुआ है, और मैं ये पूछूँ कि आपका बॉडी आपके हाथ पे कितना फोर्स लगा रहा है, ये पता कैसे चलेगा। तो एक आदमी क्या किया, आपके हाथ को पकड़ के खींचने लगा और ये बोला, और ये बात आई कि जब आपका हाथ आपके बॉडी से अलग हो जाएगा, इसका मीन्स कि इतना ज़्यादा फोर्स आपका बॉडी आप पे लगा रहा है, या इतना ज़्यादा एनर्जी आपके बॉडी से आपकी हाथ में फ्लो हो रहा है। तो यही काम यहाँ किया। तो इन्होंने ये बोला कि जब ये जो शक्तिशाली लेजर इस इलेक्ट्रॉन को यहाँ से हटा देगा, तब हम ये मान लेंगे कि इतना ज़्यादा एनर्जी हमें लगा, it means कि इतना ज़्यादा एनर्जी इस सिस्टम के पास रहेगा जब इलेक्ट्रॉन वहाँ था, इतना ज़्यादा एनर्जी वो लगा रहा होगा। तो जब ये एक्सपेरिमेंट हुआ तो ये पता लगा लोगों को, अरे यार यहाँ से जो एनर्जी निकल के आती है वो एनर्जी तो इससे कम रह गई, ये इतनी है ही नहीं, वो कम है। लेकिन जब उसके बाद वो कम है तो ये तो एक शुरुआत हुई, वो बोला कि शायद कुछ हो सकता है और भी। अब उन्होंने क्या किया, हीलियम लिया, मतलब कि टू इलेक्ट्रॉन और टू प्रोटॉन्स के साथ ऐसे स्टडी किया, मतलब कि हीलियम में दो प्रोटॉन्स होते हैं, दो न्यूट्रॉन्स होते हैं, ठीक है ना, और यहाँ इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन क्या होते हैं, चक्कर लगाते हैं। एक और लेजर को सेटअप किया गया और बोला कि चलो भाई इस इलेक्ट्रॉन को हम हटाते हैं, कितना एनर्जी आएगा। जो यहाँ से एनर्जी आया उसकी वैल्यू और जो उस हिसाब से हम सर्च कर रहे थे कि भाई ऐसा हो जाना चाहिए, यहाँ से अगर वो इस तरह से काम कर रहा है क्लासिकली प्लानिटरी सिस्टम पे या फिर चार्ज के लिए ऐसा काम कर रहा है तो इसके लिए भी वैसे ही काम करना चाहिए। लेकिन ये हुआ एक्सपेरिमेंट और ये हुआ थ्योरेटिकल रिजल्ट। जब इसको आजमाया गया तो दोनों रिजल्ट बिल्कुल मैच नहीं खा रहे थे, ये कुछ और दे रहा था और ये कुछ और दे रहा था। अब साइंटिस्ट एक ऐसे दुविधा में फंस गए कि भाई हमें कोई बचा लो, मीन्स कि हम लोग कुछ नहीं समझ पा रहे हैं कि ये जो दुनिया है, जो सब एटॉमिक वर्ल्ड है, इसे कहते हैं Quantum World, ये काम कैसे करता है। तो इन माय नेक्स्ट वीडियो हम बात करेंगे इस Quantum World की कि ये काम कैसे करता है बहुत ही जल्द। तो अगर आपको वो वाली वीडियो चाहिए तो आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और जैसी वो वीडियो लॉन्च होगी आप नोटिफिकेशन बेल को भी दबा लें, तभी आपको पता चलेगा कि वो वीडियो कब आई है।